तो नमस्कार दोस्तों, आप सबका फिर से स्वागत है मेरे इस यूट्यूब चैनल पे। जैसे कि आप सबको पता ही होगा कि ऑस्ट्रेलिया के बाद अब भारत और अफ्रीका के बीच टी ट्वेंटी मैचेस है। तीन टी ट्वेंटी मैचेस के पहली मैच कल है और उसके आप हम मैं आपको काफ़ी स्टैट्स दिखाने वाला हूँ, स्कोरिंग पैटर्न दिखाऊंगा, सभी टीमों के टीमों में जो प्लेइंग इलेवन है वो दिखाऊंगा, कौन किसने कैसा परफॉर्मेंस किया है सब कुछ दिखाऊंगा। लेकिन दोस्तों और आपको साथ ही साथ चार ड्रीम इलेवन की टीम्स भी दिखाने वाला हूँ, जिससे भी आपको अच्छी खासी अर्निंग हो सकती है या फिर आप ग्रैंड लीग या स्मॉल लीग जरूर जीत सकते हैं। जैसे कि सबसे पहले स्टैट्स पर चले जाते हैं तो यहाँ पे मैं आपको सबसे पहले बता दूं, इंडिया वर्सेस साउथ अफ्रीका के बीच ये पहला टी ट्वेंटी मैच रहेगा अट्ठाईस सितंबर को सुबह शाम को सात बजे और ग्राउंड है क्रिफील्ड इंटरनेशनल स्टेडियम तिरुवनंतपुरम। जी हाँ दोस्तों, अगर यहाँ के पिच की अगर बात करें तो पिच काफ़ी स्लो रह सकता है, काफ़ी यहाँ पर बॉलिंग का भी बोलबाला हो सकता है, बैटिंग का भी बोलबाला हो सकता है, बशर्ते ये स्लो स्लो पिच है दोस्तों। और स्लो पिच होने के कारण अगर यहाँ पे बल्लेबाज अगर शुरुआत में थोड़ा संभल कर संभल कर खेले तो एक अच्छा स्कोरिंग मैचेस मैच भी हो सकता है। और शुरुआत में फास्टर को यहाँ पर स्विंग मिलने वाला है, अगर स्विंग गेंदबाजी चल जाती है और शुरुआत में विकेटें गिर जाती है तो यहाँ पे स्लो स्कोरिंग मैच भी हो सकता है। तीसरा और एक यहाँ पे पॉसिबिलिटी है कि यहाँ पर बारिश गिरने वाली है और हो सकता है ये मैच बारिश के कारण धुल भी जाए या फिर कम ओवरों का मैच भी हो सकता है, जैसे कि पिछली मैच में ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ आठ ओवर का हुआ था, उस तरह से भी कुछ हो सकता है। तो सभी यहाँ पर चांसेस खुले हैं। बात करते हैं total matches played on this pitch. यहाँ पर अभी तक दो इंटरनेशनल मैचेस खेले गए हैं, जिसमें से बैटिंग फर्स्ट ने एक बार जीत हासिल की, बैटिंग सेकंड ने एक बार जीत हासिल की, यानी कुल मिला के यहाँ पर दोनों का पड़ा भारी रहेगा। भारत के अगर दो मैचेस की बात की जाए तो इंडिया ने दो हज़ार उन्नीस में एक मैच खेला था जहां पर भारत ने एक सौ सत्तर रन पर सात विकेट बनाए थे बीस ओवर में, जिसे वेस्ट इंडीज़ ने आसानी से पार कर लिया था, सिर्फ दो विकेट गिर के एक सौ तिहत्तर। तो यहाँ पे वेस्ट इंडीज़ ने ये मैच आठ विकेट से जीता था। तो वही अगर बात करें तो यहाँ पर पेसर्स, जी हाँ दोस्तों, आपको दिखा देता हूँ, यहाँ पे पेसर्स ने चार विकेट ली थी और स्पिनर्स ने तीन विकेट लिए थे। अगर बात करें तो यहाँ पे इंडिया के ओर से पेसर्स को एक भी विकेट नहीं मिला था, तो वही स्पिनर को दो विकेट मिले थे। कुल मिला के यहाँ पर पेसर्स को चार विकेट मिले थे और स्पिनर को पाँच विकेट मिले थे, तो ज़्यादा कुछ फ़र्क नहीं था। लेकिन इसके बाद आता है ट्विस्ट। दो हज़ार सत्रह में अगर देखा जाए तो यहाँ पे भारत सिर्फ सड़सठ रन बना पाए थे आठ ओवर में पाँच विकेट के नुकसान पर। बारिश के कारण यहाँ पे आठ ही ओवर का मैच हो सका था।
लेकिन भारत ने ये डिफेंड किए थे। जी हाँ दोस्तों, न्यूजीलैंड को यहाँ पे भारत ने इकसठ रन पर छः विकेट और सिर्फ बना दे दिए थे आठ ओवर में, और भारत ने ये मैच छः रनों से जीता था। तो यहाँ पे देख सकते हैं पेसर्स को तीन विकेट और स्पिनर को दो विकेट न्यूजीलैंड की तरफ से। अगर बात करें भारत की तरफ से, पेसर को तीन विकेट, स्पिनर को एक विकेट। तो कुल मिला के यहाँ पर जो फास्ट गेंदबाज है थोड़े ज़्यादा हावी रहते हैं स्पिनर के मुकाबले, तो यही एक अच्छा पॉइंट है दोस्तों। इसके साथ साथ मैं अब आपको बता देता हूँ एवरेज टोटल स्कोर यहाँ पे 117 का रहेगा, क्योंकि एवरेज यहाँ पर एक एक बार 170 रन बने हैं, एक बार 60 ही रन बने, तो एवरेज टोटल 117 का होता है, लेकिन कुल मिला के 140 से 160 का स्कोर यहाँ पे बन सकता है। अगर बात करें स्कोरिंग पैटर्न की, तो एक बार डेढ़ सौ से कम का स्कोर हुआ है, जैसे कि सड़सठ रन अब मैंने बताया, और एक बार 170 से ज़्यादा का भी स्कोर हुआ है। तो कुल मिला के इस तरह से स्कोरिंग पैटर्न है। अब यहाँ पर डोमेस्टिक मैचेस भी बहुत से खेले गए हैं, तो यहाँ पर टी ट्वेंटी डोमेस्टिक मैचेस अभी तक सोलह मैचेस खेले गए, जहाँ पे मैं आपको दिखा देता हूँ, यहाँ पे बैटिंग फर्स्ट वन फाइव टाइम्स और बैटिंग सेकंड नाइन टाइम जीते हैं। यहाँ पे एवरेज टोटल रहा 127 का और हाईएस्ट फर्स्ट बैटिंग का ये एवरेज टोटल है दोस्तों। तो वही हाई स्कोर यहाँ पे एक सौ इक्यानवे का भी हुआ है, मतलब ऐसा नहीं कि यहाँ पे 190 के आसपास रन नहीं बन सकते। तो वही लोएस्ट टोटल यहाँ पे 55 पर ऑल आउट हुई थी एक बार टीम। स्कोरिंग पैटर्न की बात करें तो इन सब चौदह मैचेस की बात करें तो आठ बार पचास एक सौ पचास से नीचे रन बने हैं। स्कोर बिटवीन एक सौ पचास से एक सौ उनहत्तर के बीच चार बार बने हैं। स्कोर बिटवीन 170 से एक सौ इक्यानबे यहाँ पे एक ही बार बने हैं और अबव 190 एक ही बार बने। तो कुल मिला के सबसे ज़्यादा चांसेस ये है कि यहाँ पे मैं आपको बता देता हूँ कि डेढ़ सौ के नीचे रन बनने के काफ़ी ज़्यादा चांसेस रहते हैं। तो यहाँ पे मैं आपको बता सकता हूँ कि यहाँ पे स्कोर रह सकता है 140 से 170 के बीच, ये पॉसिबिलिटी सबसे ज़्यादा रहेगी दोस्तों, यानी 170 से ज़्यादा चांसेस बहुत कम रहेंगे। अब आगे चलते हैं तो यहाँ पे पिच रिपोर्ट की बात मैंने कर ली है, अब कुछ स्टैट भी मैंने आपको दिखा दी है। तो यहाँ पे अब हम हेड टू हेड की बात करें तो यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों, भारत ने भारत और अफ्रीका के बीच अभी तक कुल मैच हुए हैं 22 मैचेस हुए, जिसमें से इंडिया ने वॉन किए हैं 11 और साउथ अफ्रीका ने वॉन किए हैं 8। तो वही तीन मैचेस में रिजल्ट नहीं लगा है। अगर बात करें तो यहाँ पे बैटिंग फर्स्ट का अगर देखा जाए तो इंडिया आठ बार जीती है। तो वही अगर बात करें तो साउथ अफ्रीका दो ही बार जीत पाई है। तो ये इस तरह से रहेगा दोस्तों। वही अगर बात करें तो बैटिंग सेकंड में इंडिया तीन ही बार वॉन कर सकी है तो वही साउथ अफ्रीका छः बार वॉन कर चुकी है। तो यहाँ पे अगर देखा जाए तो बैटिंग फ़र्स्ट आती है तो भारत का पलड़ा भारी है तो वही बैटिंग सेकंड आती है तो अफ्रीका का पलड़ा ज़्यादा भारी है। अब मैं सभी जो प्लेइंग इलेवन में शामिल रह सकते हैं प्लेयर और मतलब प्लेइंग इलेवन भी दिखाऊँगा और उनके स्टैट्स भी आपको ज़रूर दिखा दूँगा। तो यहाँ पे देख लेते हैं। सबसे पहले भारत की प्लेइंग इलेवन की बात करें तो रोहित शर्मा रहेंगे ऑफकोर्स, उन्होंने एक सौ उनतालीस मैचेस में छत्तीस सौ, तीन हज़ार छः सौ चौरानवे रन बनाए, बत्तीस का एवरेज है और एक सौ अठारह उनका हाई स्कोर है। तो यहाँ पे सबसे ज़्यादा टी ट्वेंटी में इंटरनेशनल क्रिकेट में सबसे ज़्यादा रन बनाने वाले रोहित शर्मा नंबर वन पर है। इसके बाद विराट कोहली की बात करें तो वो भी कुछ ज़्यादा कम नहीं है, सिर्फ चौंतीस रन पीछे है विराट कोहली अगर बात की जाए तो रोहित शर्मा से। इन्होंने मैचेस भी कम खेले, 107 मैचेस में तीन हज़ार छः सौ साठ रन बनाए है और एवरेज देख सकते हैं इनका दोस्तों, एवरेज काफ़ी ज़बरदस्त है, पचास का एवरेज है इनका और हाई स्कोर भी इनका। अभी अभी कुछ ही दिन पहले अफगानिस्तान के खिलाफ 122 रनों की जो ज़बरदस्त पारी खेली थी वो उनका हाई स्कोर है। के एल राहुल की अगर बात करें तो अभी तक चौंसठ मैचेस खेल चुके हैं, दो हज़ार उनतीस रन बना चुके हैं और एवरेज अड़तीस का है दोस्तों, तो वही यहाँ पे उनका हाई स्कोर 110 का है। सूर्य कुमार यादव की बात करें तो इकतीस ही मैचेस खेले लेकिन 926 रन बना चुके हैं, सैंतीस का एवरेज है, 117 रन उनका हाई स्कोर है, यानी इन्होंने भी अभी तक अपने इंटरनेशनल करियर में पहले ही शतक बना चुके हैं इकतीस मैचेस में। और दीपक हुडा की बात करें तो ये भी प्लेइंग इलेवन में शामिल हो सकते हैं और 12 मैचेस में दो सौ तिरानवे रन बना चुके हैं, एवरेज इकतालीस का है, काफ़ी शानदार है और 104 उनका भी हाई स्कोर है। वही अगर बात करें ऋषभ पंत की तो उनसठ मैचेस में नौ सौ चौंतीस रन है, एवरेज तेईस का है, पैंसठ उनका हाई स्कोर है। दिनेश कार्तिक की बात करें तो इनके मैचेस ज़रूर तिरपन है लेकिन दोस्तों काफ़ी लेट आते हैं तो इनको बल्लेबाजी काफ़ी कम आती है। 602 रन बना चुके हैं, 27 का एवरेज है, यानी ऋषभ पंत से ज़्यादा एवरेज है, लेकिन हाईएस्ट उनका सिर्फ 27 रन है, अभी तक उन्होंने यहाँ पे 50 नहीं बनाई है। आर अश्विन की बात करें तो तो माफ़ कीजिएगा दोस्तों, यहाँ पर एवरेज 27 का है, वही मुझे कॉपी पेस्ट हो गया था, लेकिन उनका हाई स्कोर 55 का है, यानी एक फिफ्टी उनकी आ, उनकी एक या उससे ज़्यादा भी फिफ्टी हो सकती है दिनेश कार्तिक की। लेकिन फिलहाल आप सबको पता है उनको 10-15 गेंदें भी अगर मिल जाती है तो किस तरह से बैटिंग कर सकते हैं। तो ये हाई इनका स्ट्राइक रेट काफ़ी बेहतर रहा है अभी तक पिछले कुछ दिनों से। अगर बात करें अगले प्लेयर की तो वो है आर अश्विन, छप्पन मैचेस में छियासठ विकेट्स ले चुके हैं और आठ रन देके उन आठ रन देके चार विकेटें उनका सबसे बेस्ट है।
हर्षल पटेल की बात करें तो पिछले कुछ मैचेस उन्होंने जब से इंजरी से आए काफ़ी पिट रहे हैं, लेकिन 20 मैचेस खेले, 24 विकेट ले चुके और 25 रन देकर 4 विकेटें उनका बेस्ट है। वहीं अर्शदीप सिंह की बात करें तो इन्होंने 14 मैच विकेट्स लिए हैं सिर्फ 11 मैचेस में और उनका भी बेस्ट 12 रन देकर 3 विकेटें हैं। तो कुछ ही मैचेस खेले हैं दोस्तों, लेकिन काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस इनका रहा है, खास करके डेथ ओवर्स में काफ़ी काम आ जाते हैं। वही युजवेंद्र चहल की बात करें तो कभी अच्छा कर रहे हैं, कभी ठीक ठाक कर रहे हैं, तो इन्होंने भी अभी तक सड़सठ मैचेस खेले और पिचासी विकेट ले चुके हैं और उनका भी 25 रन देकर 6 विकेटें बेस्ट है। जसप्रीत बुमराह की बात करें तो मैं हैरान हूँ कि इनका बेस्ट 11 रन देकर 3 विकेट ही है। अभी तक 60 मैचेस में 70 विकेट ले चुके हैं और एक भी बार 3 से ज़्यादा विकेट नहीं लिए है। मैं तो थोड़ा हैरान हूँ, लेकिन यही सही है दोस्तों। दीपक चहर की बात करें तो 21 मैचेस में 26 विकेटें ले चुके हैं और उनका बेस्ट काफ़ी ज़बरदस्त है, 7 रन देकर 6 विकेट है। अक्षर पटेल की बात करें तो काफ़ी ज़्यादा फॉर्म में है, काफ़ी बढ़िया दुर्ग का इक्का साबित हो रहे हैं भारतीय टीम के लिए। 29 मैचेस में 29 विकेट है और 9 रन देकर 3 विकेटें उनको बेस्ट है दोस्तों। 17 मैचेस में मोहम्मद शमी ने 18 विकेट्स लिए हैं और 15 पर 3 विकेट उनका भी बेस्ट है। अब बात कर लेते हैं बात कर लेते हैं साउथ अफ्रीका के प्लेइंग इलेवन की। तो टी बावुमा रहेंगे, 25 मैचेस में पाँच सौ बासठ रन बजा चुके हैं, 26 का एवरेज है, 72 उनका हाई स्कोर है। क्विंटन डिकॉक की बात करें तो उनहत्तर मैचेस में उन्होंने अठारह सौ चौरानवे रन बनाए, 31 का एवरेज है, उनासी उनका बेस्ट स्कोर है। हेनरिक्स की बात करें तो सिर्फ 48 मैचेस में तेरह सौ बहत्तर रन है, 31 का एवरेज है, चौहत्तर उनका हाई स्कोर है। हेनरिक क्लासेन की बात करें तो छत्तीस मैचेस में छः सौ इक्यावन रन है, 25 का एवरेज है और इक्यासी उनका हाई स्कोर है। केशव महाराज की बात करें तो 18 मैचेस में 15 विकेट ले चुके हैं और 24 रन देकर 2 विकेट उनका बेस्ट है। एडम मार्करम की बात करें तो यहाँ पे 722 रन उन्होंने सिर्फ 23 मैचेस में बनाए, 42 के एवरेज से काफ़ी ज़बरदस्त एवरेज है और 70 रन उनका हाई स्कोर है। सबसे <clears throat> बढ़िया जो प्लेयर है साउथ अफ्रीका के लिए जो साबित हो सकते हैं वो डेविड मिलर है, क्योंकि अच्छे फॉर्म में है। 104 मैचेस में 1944 रन बना चुके हैं, 32 का एवरेज है और 101 उनका हाई स्कोर है, शतक उनके नाम है टी ट्वेंटी में। लुंगी इंगिडी की बात करें तो 30 मैचेस में उनचास विकेट ले चुके हैं, काफ़ी शानदार गेंदबाजी करते हैं, उनतालीस पर 5 विकेट उनका हाई बेस्ट है दोस्तों। एनरिक नोर्जे की बात करें तो 22 मैचेस में 23 ही विकेट ले पाए, 8 रन देकर 3 विकेट उनका बेस्ट है। वेन पार्नेल की अगर बात करें तो आप देख सकते हैं वेन पार्नेल ने भी काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस किया है अभी तक। इन्होंने 45 मैचेस में एक सौ रन बनाए हैं, साथ ही साथ एवरेज उनका सत्ताईस का है, हाई स्कोर उनतीस का है। वही पचास विकेटें भी वो हासिल कर चुके हैं और बेस्ट उन पर उनका तीस रन देके पाँच विकेट है। प्रिटोरियस की बात करें तो उनतीस मैचेस में दो सौ इकसठ रन है, एवरेज है इक्कीस का। वही अगर बात करें तो सतहत्तर उनका बेस्ट स्कोर है, बत्तीस विकेटें ले चुके हैं, सत्रह पर पाँच विकेटें उनका बेस्ट है दोस्तों। कुल मिला के एक अच्छे खासे ऑलराउंडर है। वही रबाडा की बात करें तो छियालीस मैचेस में उन्होंने बावन विकेटें ली है और बीस रन देकर तीन विकेट उनका बेस्ट है। तहजीब शमशी काफ़ी दिनों से काफ़ी दिनों तक नंबर वन ऑलराउंडर रहे थे आईसीसी रैंकिंग में टी ट्वेंटी में और उनके नाम भी छप्पन मैचेस में उनहत्तर विकेट से और चौबीस रन देकर पाँच विकेटें उनके हाथ लगी थी, बेस्ट उनका है। अगर बात करें टी स्टब्स की तो इन्होंने सिर्फ छः मैचेस खेले, 119 रन बनाए, उनका हाई स्कोर उनतालीस का है, माफ कीजिएगा एवरेज उनतालीस का है और बहत्तर उनका हाई स्कोर है। रोली रॉसो की बात करें तो 18 मैचेस में चार सौ अट्ठावन रन बना चुके हैं, काफ़ी बढ़िया है, पैंतीस उनका एवरेज है और छियानवे उनका हाई स्कोर रहा है। तो ये थे कुछ स्टैट्स दोस्तों। आप चलते हैं ड्रीम इलेवन के ऐप पे और आपको तीन ड्रीम इलेवन की, आपकी जगह चार ड्रीम इलेवन की विनिंग टीम बता दूंगा। तो सबसे पहले उस पर क्लिक कर लेनी है। अगर आपने अब तक टीम नहीं बनाई है तो कोई बात नहीं, नीचे आपको क्रिएटर टीम का जो ऑप्शन मिलता है उस पर क्लिक करनी होगी। लेकिन मैं ऑलरेडी तीन चार टीमें यहाँ पे बना के रख चुका हूँ, जिसे एक एक करके मैं आपको एडिट करके दिखाता जाऊँगा किस किस को लेना है, किस किस को नहीं लेना है और कैप्टन और वाइस कैप्टन हम किसे बना सकते हैं ये भी मैं आपको ज़रूर बताऊँगा। तो दोस्तों तो चलिए दोस्तों my team पर मैं क्लिक कर लेता हूँ और पहली टीम मैं आपको एडिट करके दिखा देता हूँ। तो मोस्टली यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर क्विंटन डिकॉक है, दिनेश कार्तिक है, हेनरिक क्लासेन है, ऋषभ पंत है। तो मोस्टली यहाँ पर चारों कीपर प्लेइंग इलेवन में शामिल रहने के काफ़ी ज़्यादा चांसेस है, क्योंकि भारत की तरफ से हार्दिक पांड्या नहीं खेल रहे तो इसी वजह से ऋषभ पंत के रहने के काफ़ी ज़्यादा चांसेस है। वही दिनेश कार्तिक तो रहेंगे ही और हेनरिक क्लासेन के भी रहने के काफ़ी ज़्यादा चांसेस है। लेकिन मोस्टली ज़्यादा करके मैं डिकॉक को लेना पसंद करूंगा, क्योंकि ये ओपनिंग के लिए आ जाते हैं और तीस चालीस रन भी अगर बना लेते तो हमें काफ़ी फ़ायदा करा के दे सकते हैं। तो अभी बैटिंग पर चलते हैं तो यहाँ पे रोहित शर्मा के साथ जा रहा हूँ, विराट कोहली के साथ जा रहा हूँ, सूर्य कुमार यादव के साथ जा रहा हूँ। हाँ, मुझे यहाँ पर के एल राहुल को ड्रॉप करना पड़ा है। जी हाँ दोस्तों, के एल राहुल को ड्रॉप कर रहा हूँ ताकि मेरे पास ऑलराउंडर में तीन ऑप्शन बन सके, अक्षर पटेल, एडम मार्करम और डी प्रिटोरियस। इस तरह से तीन बड़े ऑप्शन है जो कि हमें ले सकते हैं। दीपक हुडा भी प्लेइंग इलेवन में शामिल हो सकते हैं, लेकिन अभी फ़िलहाल हम उनको नहीं ले सकते। तो यहाँ पे इसीलिए अक्षर पटेल, एडम मार्करम और डी प्रिटोरियस को ले रहा हूँ, तो क्योंकि इन तीनों में बैटिंग और बॉलिंग करने के ज़्यादा अच्छा चांसेस है, तीनों को बैटिंग और बॉलिंग मिलने के काफ़ी ज़्यादा चांसेस है। अगर बात ही करें गे-, गेंदबाजी की तो जसप्रीत बुमराह है, कगिसो रबाडा है, तहजीब शमशी है। तो जैसे कि मैंने बताया रबाडा तो काफ़ी शानदार है ही, जसप्रीत बुमराह भी काफ़ी बढ़िया है और शमशी भी काफ़ी दिनों तक आईसीसी रैंकिंग में नंबर वन पर रहे हैं ऑलराउंडर के तौर पर, तो इसीलिए इस तरह से ये टीम बनाई है। अब नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे और देखेंगे कि कैप्टन और वाइस कैप्टन हम किसे बना सकते हैं। तो यहाँ पे मैं एज ए कैप्टन के लिए जा रहा हूँ विराट कोहली के साथ। जी हाँ दोस्तों, विराट कोहली को मैं इस टीम का कैप्टन तो वही हेनरिक्स को इस टीम का वाइस कैप्टन बना रहा हूँ। चलिए फिर से एक बार टीम प्रीव्यू कर लेते हैं पहले टीम का। सबसे पहले अगर बात करें क्विंटन डिकॉक है मेरे पास एज ए विकेट कीपर, उसके बाद रोहित शर्मा है, विराट कोहली, हेनरिक्स और सूर्य कुमार यादव। इस तरह से चार बल्लेबाज है मेरे पास, चारों के चारों बेस्ट है दोस्तों, बैटिंग अच्छी कर सकते हैं और अच्छे खासे स्ट्राइक रेट से खेल सकते हैं। वही अगर ऑलराउंडर्स की बात करें तो यहाँ पे मेरे पास चार ऑलराउंडर है, जैसे कि आप देख पा रहे हैं प्रिटोरियस है, अक्षर पटेल है और एडम मार्करम है। तीनों बेस्ट है, अच्छी खासी गेंदबाजी तो कर ही सकते हैं, उसके साथ साथ बैटिंग भी अच्छी कर लेते हैं। जसप्रीत बुमराह है, कगिसो रबड़ा है, तहजीब शमशी है, तो ये तीनों भी अच्छे खासे गेंदबाज है दोस्तों, ज़रूर आप इन तीनों के साथ जा सकते हैं, इन तीनों को अपनी टीम में शामिल कर सकते हैं। तो कुल मिला के टीम अच्छी खासी बन चुके हैं। ऑफकोर्स आप इस ग्रैंड लीग और स्मॉल लीग दोनों के लिए यूज कर सकते हैं। और अगर बात करें कैप्टन और वाइस कैप्टन की, तो विराट कोहली को कैप्टन बनाना चाहता हूँ, क्योंकि लास्ट मैच में उन्होंने ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ काफ़ी अच्छी पारी खेली, तो उनका कॉन्फिडेंस लेवल काफ़ी हाई हो सकता है, तो इसीलिए इनको कैप्टन, तो वही हेनरिक्स को इस टीम का वाइस कैप्टन बना रहा हूँ। कुल मिला के अच्छी खासी टीम बन चुके हैं, इसे अभी क्लोज कर लेते हैं। और फिर से कहूँगा इसे ग्रैंड लीग के लिए ज़रूर यूज़ कीजिएगा, स्मॉल लीग के लिए भी ज़रूर यूज़ कर सकते हैं। इस टीम को भी अभी क्लोज कर लेते हैं, सेव कर लेते हैं और दूसरी टीम में आपको दिखा देता हूँ किस तरह से बनी है। अब बात करते हैं दूसरी टीम की, तो दूसरी टीम में आपको दिखा देता हूँ। फिर से यहाँ पर क्विंटन डिकॉक के साथ ही जाऊँगा। अगली दो टीमों में मैं कुछ ना कुछ ज़रूर चेंजेस आपको करके दिखाता जाऊँगा। यहाँ पे बैटिंग मेरे सबसे मजबूत रखी है, क्योंकि बैटिंग यहाँ पे अगर अच्छी खेलती है तो बैटिंग तो फ़ायदेमंद साबित होगी, अगर अच्छे नहीं भी खेली जाती है विकेट पर तो ज़्यादा बैट्समैन की ज़रूरत पड़ सकती है। तो विराट कोहली, रोहित शर्मा, सूर्य कुमार यादव, के एल राहुल, हेनरिक्स और डेविड मिलर, इस तरह से छः बल्लेबाजों को मैं इस टीम में ले रहा हूँ, ताकि अगर कोई भी अच्छा बैटिंग कर ले आपको फ़ायदा ज़रूर हो सकता है। तो यहाँ पे इसी तरह से चार छः बैट्समैन मैंने लिए। उसके बाद ऑलरेडी क्विंटन डिकॉक हमारे पास है, ऑलराउंडर पर चलते तो यहाँ पे एक ही ऑलराउंडर अलाउड है लेना, क्योंकि आ, मुझे तीन गेंदबाज लेने यहाँ पर कंपल्सन रहते हैं। तो यहाँ पे मैं जा रहा हूँ, अक्षर पटेल के साथ भी नहीं जाऊँगा, एडम मार्करम के भी साथ जाऊँगा नहीं, डी प्रिटोरियस के साथ जाऊँगा, क्योंकि कभी-कभी साउथ अफ्रीका डी प्रिटोरियस को बैटिंग में भी ऊपर भेज सकती है, भेजती है, तो यहाँ पे इस ये हमें फ़ायदा हो सकता है, क्योंकि अक्षर पटेल काफ़ी लेट आते हैं बैटिंग में। हाँ, गेंदबाजी उनकी ज़्यादा अच्छी है प्रिटोरियस से, लेकिन प्रिटोरियस भी एक अच्छे गेंदबाज है, तो इनको भी आप ले सकते हैं। हाँ, एडम मार्करम की बात करें तो इनके पास बैटिंग ऑलराउंडर है, यहाँ पर बैटिंग ज़्यादा करते हैं, गेंदबाजी इतनी अच्छी नहीं कर सकते। तो वही प्रिटोरियस की बात करें तो गेंदबाजी तो अच्छी कर ही लेते हैं, लेकिन बैटिंग भी अगर उनको जल्दी भेजा जाए तो वो उनको भी बड़ा अच्छा चांस मिल सकता है, तो इसीलिए यहाँ पर मैं प्रिटोरियस के साथ जाऊँगा। गेंदबाजी की बात करें तो युजवेंद्र चहल ने लास्ट मैच में काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस किया था, उनको लूँगा। शमशी को मैं फिर से इस टीम में लूँगा और अर्शदीप को मैं पिछले टीम में नहीं ले पाया था, तो इनको यहाँ पे ज़रूर शामिल कर लूँगा।
तो दोस्तों फिर से अब नेक्स्ट पर क्लिक करना है हमको और देखना है कि कैप्टन और वाइस कैप्टन हम किसे बना सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने क्विंटन डिकॉक को अभी तक कहीं भी कैप्टन या वाइस कैप्टन नहीं बनाया था, तो अभी इस टीम का कैप्टन मैं डिकॉक को बना रहा हूँ और के एल राहुल को उनके साथ वाइस कैप्टन बना रहा हूँ। तो कुल मिला के फिर, फिर से एक बार टीम प्रीव्यू कर लेते हैं। दोस्तों एक और बात ज़रूर बताना चाहूँगा, एक फाइनल टीम मैं आपको जीएल की मतलब ग्रैंड लीग की टेलीग्राम पे ज़रूर दूंगा, तो टेलीग्राम के लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ, वहाँ पे जाके उसे ज्वाइन ज़रूर कर लीजिए। फिर से एक बार इस टीम की प्रीव्यू कर लेते हैं। तो यहाँ पे क्विंटन डिकॉक को मैं इस टीम में लूँगा एज अ विकेट कीपर। इसके बाद बैटिंग की बात करें तो काफ़ी मजबूत बैटिंग मैंने इस टीम की बनाई है, जैसे कि रोहित शर्मा है, विराट कोहली, हेनरिक्स है, डेविड मिलर है, सूर्य कुमार यादव है, के एल राहुल है। तो यहाँ पे जो भी अच्छे बैट्समैन है सभी को मैंने इस टीम में शामिल कर लिया। इसकी वजह से ऑलराउंडर में मेरे पास एक ही ऑलराउंडर था, तो वही मैं डी प्रोटेरस के साथ जा रहा हूँ। तो गेंदबाजी में युजवेंद्र चहल है, तहजीब शमशी और यहाँ पे अर्शदीप सिंह है। तो कुल मिला के मेरे पास यहाँ पे एक कीपर, छः बैट्समैन, एक ऑलराउंडर, तीन गेंदबाज। तो कुल मिला के एक अच्छी खासी टीम है। ऑफकोर्स थोड़ी रिस्की है, तो इसे सिर्फ ग्रैंड लीग के लिए यूज़ करना अच्छा रहेगा, स्मॉल लीग के लिए यूज़ ना ही करे तो बेटर रहेगा। कुल मिला के टीम तो काफ़ी बढ़िया है। कैप्टन और वाइस कैप्टन की अगर बात करें तो यहाँ पे देख सकते हैं मैंने क्विंटन डिकॉक को इस टीम का कैप्टन बनाया, तो वही वाइस कैप्टन के एल राहुल को बना रहा हूँ। के एल राहुल को इसीलिए वाइस कैप्टन बना रहा हूँ क्योंकि क्विंटन डिकॉक एक डबल ऑप्शन देते हैं, बैटिंग तो अच्छी कर ही लेते हैं, साथ ही साथ कीपिंग के एक्स्ट्रा पॉइंट हमें दे सकते हैं, जैसे कैचिंग के, स्टंपिंग के या रनआउट के। ये आठ आठ पॉइंट भी कभी कभी काफ़ी इंपॉर्टेंट साबित हो जाते हैं, तो इसीलिए इनको कैप्टन बना रहा हूँ, के एल राहुल को वाइस कैप्टन बना रहा हूँ। अगर आप चाहें तो उल्टा कर सकते हैं, राहुल को कैप्टन और डिकॉक को वाइस कैप्टन भी बना सकते हैं, या फिर आ, किसी और टीम में आप के एल राहुल को कैप्टन ज़रूर बना सकते हैं। तो कुल मिला के एक अच्छी खासी टीम है, फिर से कहूँगा इसे ग्रैंड लीग के लिए ज़रूर यूज़ कीजिएगा, स्मॉल लीग के लिए थोड़ी रिस्की है, तो आप आपकी मर्ज़ी, इसे यूज़ करना है तो ठीक है, नहीं भी यूज़ करेंगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं, कोई दिक्कत नहीं। इस टीम को अभी क्लोज कर लेते हैं, सेव कर लेते हैं और तीसरी टीम दिखा देता हूँ। वहाँ पे मैंने थोड़ा हटके डिसीजन लिया है। यहाँ पर सबसे पहले कीपिंग की बात करें तो हेनरिक क्लासेन और दिनेश कार्तिक, इन दोनों के साथ ही जा रहा हूँ मैं। क्विंटन डिकॉक को और ऋषभ पंत को मैंने इस टीम में शामिल नहीं किया है। इसके बाद यहाँ पे क्योंकि हर टीम में मैं एक जैसे ही टीम रखूँगा तो मुझे लगता नहीं कि वो टीम अगर पिट जाती है तो हर टीम पिट जाएगी। लेकिन दोस्तों यहाँ पे कुछ चेंजेस करके मैं अलग-अलग टीमें अगर ग्रैंड लीग के लिए लगाऊंगा तो एक नहीं तो दूसरी, दूसरी नहीं तो तीसरी, तीसरी नहीं तो चौथी, नहीं तो पांचवी, ऐसे टीम मेरे कुछ ना कुछ पाँच दस बीस टीमें आप लगा सकते हैं, तो एक तो भी टीम अच्छी पड़ेगी और आपको ग्रैंड लीग जिता के दे सकती है। तो इसीलिए कुछ ना कुछ चेंजेस करते रहना पड़ेगा। उसके बाद अगर बात करें फिर से दिनेश कार्तिक और हेनरिक क्लासेन काफ़ी लेट आते हैं, लेकिन रहने दीजिए दोस्तों, एक टीम में हो सकता है यही आपके दुर्ग के, के साबित हो जाए। बैटिंग की बात करें तो रोहित शर्मा है, सूर्य कुमार यादव को लिया है, के एल राहुल और विराट कोहली को फिर से ड्रॉप करना पड़ा है। यहाँ पे डेविड मिलर के साथ जा रहा हूँ, तीन ही बल्लेबाज मैं इस टीम में लेने वाला हूँ।
ऑलराउंडर की बात करें तो फिर से अक्षर पटेल है और डी प्रिटोरियस को ले रहा हूँ। अगर आप चाहे तो डी प्रिटोरियस की जगह पे एडम मार्करम को भी ले सकते हैं, लेकिन मैं डी प्रिटोरियस को ज़्यादा यहाँ पे आ, मुझे लगता है ज़्यादा बेटर रहेंगे क्योंकि इनको बॉलिंग हंड्रेड परसेंट मिलने वाली है। और मरक्रम का इतना मुझे नहीं लगता कि इनको गेंदबाजी मिलेगी या नहीं मिलेगी, फिक्स नहीं रहता है, इसी वजह से मैं इनको ज़्यादा प्रेफर कर रहा हूँ। गेंदबाजी पर बात करें तो जसप्रीत बुमराह है, कगिसो रबाडा है, तहजीब शमशी को ले रहा हूँ और हर्षल पटेल को अभी तक एक भी टीम में नहीं ले पाया था, तो यहाँ पे मैं उनको साथ भी एक टीम में ज़रूर जाऊँगा क्योंकि हम सबको पता है गेंदबाज अच्छे हैं दोस्तों, लेकिन विकेटें उनको अभी फ़िलहाल पिछले एक दो मैचेस से काफ़ी ज़्यादा धुलाई हो रही है, लेकिन हो सकता है अगली मैच में इनका परफॉर्मेंस ज़्यादा अच्छा रहा हो और आपको ये ग्रैंड लीग जिता सके। अब नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे और देखेंगे कि कैप्टन और वाइस कैप्टन हम किसे बना सकते हैं। तो यहाँ पे मैं रोहित शर्मा को इस टीम का कैप्टन बना रहा हूँ क्योंकि रोहित शर्मा भी हम सबको पता है काफ़ी शानदार फॉर्म से गुजर रहे हैं। ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ उन्होंने आठ ओवर के मैच में बीस गेंदों में फोर्टी थ्री रन बनाए थे और ओपनिंग के लिए आते हैं सबसे बढ़िया बात तो, और सबसे बढ़िया बात तो ये अगर तीस चालीस रन भी बना लेते हैं तो काफ़ी अच्छे स्ट्राइक रेट से बना सकते हैं। तो वही अक्षर पटेल को इस टीम का वाइस कैप्टन बना रहा हूँ। कुल मिला के दोनों बेस्ट है दोस्तों, फिर से एक बार टीम प्रीव्यू जरूर कर लेंगे। अगर बात करें तो यहाँ पे मेरे पास दो कीपर है, लेकिन यहाँ पर क्विंटन डिकॉक और ऋषभ पंत को मैंने इस टीम में भी नहीं लिया है। अगर बात करें तो दिनेश कार्तिक और हेनरिक क्लासेन के साथ जा रहा हूँ, दोनों बेस्ट है, दोनों अच्छे खासे स्ट्राइक रेट से बैटिंग कर सकते हैं और साथ ही साथ काफ़ी बढ़िया बैटिंग भी कर सकते हैं। उसके बाद बैटिंग की बात करें तो रोहित शर्मा है, डेविड मिलर है, सूर्य कुमार यादव है, तीन ही बैट्समैन इस टीम में मैं शामिल कर सकता हूँ। अगर गेंदबाज अगर बात करें ऑलराउंडर्स की तो यहाँ पर प्रिटोरियस और अक्षर पटेल, इस तरह से दोनों अच्छे खासे ऑलराउंडर है, बैटिंग और बॉलिंग दोनों में आपको काम आ सकते हैं, दोनों में आपको पॉइंट दिला सकते हैं। वही गेंदबाजी की बात करें तो हर्षल पटेल है जो कि बैटिंग भी कर ले सकते हैं, जसप्रीत बुमराह है जो कि बैटिंग थोड़ी अच्छी कर लेते हैं आप पिछले कुछ दिनों से, कगिसो रबाडा भी बैटिंग कर लेते हैं, शमशी भी ठीक ठाक कर लेते हैं। तो इस तरह से ये चार गेंदबाज हैं जो कि आपको अच्छे खासे विकेटें तो लेके देंगे ही, साथ ही साथ ज़रूरत पड़ने पर बैटिंग भी कर लेते हैं। तो कुल मिला के एक अच्छी खासी टीम बन चुकी है और अच्छी खासी टीम के लिए अच्छे खासे कैप्टन और वाइस कैप्टन की ज़रूरत होती है। तो यहाँ पे मैं रोहित शर्मा को कैप्टन बनाने जा रहा हूँ, तो वही यहाँ पे वाइस कैप्टन अक्षर पटेल को बना रहा हूँ। जी हाँ दोस्तों, अक्षर पटेल काफ़ी अच्छे फॉर्म में है। अभी ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ मैन ऑफ the series ली थी उन्होंने तीन मैचेस में आठ विकेटें लेकर, तो इसीलिए यहाँ पर इनको वाइस कैप्टन बना रहा हूँ। लेकिन अगर आप चाहे तो उल्टा भी कर सकते हैं, इनको कैप्टन अक्षर पटेल को और रोहित शर्मा को वाइस कैप्टन भी बना सकते हैं, या फिर किसी और टीम में अगर आप और भी मल्टीपल टीम लगाते हैं तो कहीं ना कहीं अक्षर पटेल को कैप्टन ज़रूर बना सकते हैं। एक सरप्राइजिंग पैकेज रहेगा और अगर अच्छा फिर से परफॉर्मेंस कर देते तो काफ़ी कम लोग रहेंगे इन पर दाव लगाने वाले, जिससे आपको काफ़ी फ़ायदा हो सकता है। आप इनके वजह से ग्रैंड लीग जीत सकते हैं या फिर अच्छी खासी अर्निंग तो पक्का कर ही सकते हैं। लेकिन फिलहाल मैं इनको एज अ वाइस कैप्टन ही रखने वाला हूँ।
रोहित शर्मा भी शुरुआत में आते हैं, अच्छी खासी बल्लेबाजी कर लेते हैं, तो यहाँ पे वो भी आपको फ़ायदा करा के दे सकते हैं। तो ऑफकोर्स कुल मिला के इस टीम को भी ग्रैंड लीग के लिए यूज़ करना है, स्मॉल लीग के लिए यूज़ करें ना करें आप पर छोड़ता हूँ मैं इस बात को, लेकिन ग्रैंड लीग के लिए इस टीम को ज़रूर यूज़ करना है। इस टीम को अभी क्लोज कर लेते हैं, सेव कर लेते हैं और चौथी और आखिरी टीम मैं आपको दिखा देता हूँ, वहाँ पर भी थोड़े हटके चेंजेस मैंने किए हैं। अगर बात करें तो तीसरी टीम की, तो क्विंटन डिकॉक के साथ साथ मैं ऋषभ पंत को इस टीम में शामिल कर रहा हूँ, लेकिन इसकी वजह से हमारे पास फिर से बैटिंग में विराट कोहली और रोहित शर्मा दोनों को मैंने ड्रॉप कर लिया है। यहाँ पर सूर्य कुमार यादव और के एल राहुल के साथ जा रहा हूँ, हेनरिक्स के साथ जा रहा हूँ। टी बावुमा को अभी तक एक भी टीम में नहीं लिया था, उनको ज़रूर ले लूँगा। फिर भी यहाँ पर रोली रॉसो और टी स्टब्स ये दोनों छूट गए, लेकिन ये चार बैट्समैन भी काफ़ी शानदार है दोस्तों, अच्छी खासी बैटिंग कर सकते हैं, ज़रूर आप इन दोनों चारों को साथ में ले सकते हैं। अगर ऑलराउंडर की बात करें तो फिर से अक्षर पटेल है और दीपक हुडा को मैं इस टीम में शामिल कर रहा हूँ, क्योंकि दीपक हुडा भी एक अच्छे खासे बैटिंग तो कर ही सकते हैं और टॉप ऑर्डर में बैटिंग कर सकते हैं, तो वही साथ ही साथ इनको गेंदबाजी अगर दी जाती है तो वहाँ पे भी वो विकेट्स लेके दे सकते हैं, तो इसीलिए यहाँ पर उनके साथ मैं ज़रूर जाऊँगा। अगर बात करें गेंदबाजी तो गेंदबाजी में मैं यहाँ पर टी शमशी के साथ जा रहा हूँ, एनरिक नोटजे को अभी तक नहीं ले पाया था, उनको ले लूँगा और दीपक चहर को मैं इस टीम में लूँगा। अगर स्विंग होता है गेंद और दीपक चहर खेलते हैं तो शुरुआती झटके दे सकते हैं दीपक चहर, तो इसीलिए इनको भी यहाँ पर मैं टीम में शामिल करूँगा। ये ये हमारे दुर्ग के इक्के साबित हो सकते हैं इस टीम के लिए। तो कुल मिला के अच्छी खासी टीम बनी है। फिर से नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे और देखेंगे कि कैप्टन और वाइस कैप्टन हम किसे बना सकते हैं। तो यहाँ पे सूर्य कुमार यादव ने जो पिछले मैच में अच्छा परफॉर्मेंस किया था, अगर देखें तो काफ़ी बढ़िया थे, तीस गेंदों में उनहत्तर रन बनाए थे, तो उनको कैप्टन और दीपक हुडा को इस टीम का वाइस कैप्टन बनाऊंगा। देख सकते हैं काफ़ी कम लोग हैं जिन्होंने दीपक हुडा पर भरोसा किया है। टीम प्रीव्यू कर लेते हैं। सबसे पहले अगर बात करें तो मेरे पास क्विंटन डिकॉक और ऋषभ पंत है, दोनों अच्छे खासे कीपर है, बैटिंग भी अच्छी कर लेते हैं। वही अगर बैटिंग की बात करें तो यहाँ पर हेनरिक्स है, सूर्य कुमार यादव है, टी बावुमा है और के एल राहुल के साथ मैं जा रहा हूँ। अगर आप यहाँ पर हेनरिक्स को ड्रॉप करते हैं तो आप यहाँ पे मरक्रम को शामिल कर सकते हैं। तो अगर आप इसी तरह से रखेंगे तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं, लेकिन यहाँ पर ऑलराउंडर्स में मेरे पास सिर्फ दो ऑलराउंडर रहेंगे, अक्षर पटेल और दीपक हुडा। इसके अलावा किसी और को मैं इस टीम में शामिल नहीं कर सकता, क्योंकि मैं ऑलरेडी दो कीपर और चार बल्लेबाज ले चुका हूँ और तीन गेंदबाज लेना यहाँ पर कंपल्सन रहता है, तो इसीलिए अक्षर पटेल और दीपक हुडा के साथ जा रहा हूँ। अगर बात आप चाहे तो अक्षर पटेल को अगर ड्रॉप करते हैं तो भी आप यहाँ पे प्रिटोरियस या मरक्रम को शामिल कर सकते हैं, लेकिन अक्षर पटेल को ड्रॉप करना थोड़ा रिस्की साबित हो सकता है, तो इसीलिए उनको ड्रॉप मैं नहीं करूंगा। उसके बाद मेरे पास तीन गेंदबाज है, दीपक चहर है, तहजीब शमशी है, एनरिक नोटजे है। तो ये एनरिक नोजे और दीपक चहर शुरुआती झटके दे सकते हैं, जिससे हमें ज़्यादा से ज़्यादा पॉइंट मिल सकते हैं। तो इसीलिए इन दोनों को मैं इस टीम में शामिल कर रहा हूँ और शमशी को उनके साथ यहाँ पे शामिल कर रहा हूँ। अक्षर पटेल और दीपक हुडा भी गेंदबाजी कर सकते हैं। तो कुल मिला के एक अच्छी खासी टीम है और ये टीम भी आपको ग्रैंड लीग के लिए यूज़ करनी है, स्मॉल लीग के लिए यूज़ ना ही करे तो बेटर है दोस्तों। अगर करना चाहे तो आप मर्जी, मैं आपको नहीं रोकूंगा, लेकिन ग्रैंड लीग के लिए ज़रूर लगाइएगा क्योंकि ग्रैंड लीग जिताने वाली टीम साबित हो सकती है ये भी। अगर बात करें तो सूर्य कुमार यादव को कैप्टन और यहाँ पे दीपक हुडा को इस टीम का वाइस कैप्टन बना रहा हूँ। दोस्तों सूर्य कुमार यादव को तो काफ़ी ज़्यादा लोगों ने एज अ कैप्टन और वाइस कैप्टन यूज़ किया है, लेकिन अगर बात करें तो यहाँ पे दीपक हुडा को किसी ने भी ज़्यादा प्रिफर नहीं किया है एज अ कैप्टन और वाइस कैप्टन, तो आपको काफ़ी फ़ायदा करा के दे सकते हैं अगर आप इनको वाइस कैप्टन या कैप्टन बना देते और ये अगर अच्छा परफॉर्मेंस कर देते तो। इसीलिए थोड़ा हटके सोचा है और इनको कैप्टन और इनको वाइस कैप्टन बना रहा हूँ। मैं तो कहूँगा अगर आप किसी और भी ज़्यादा टीम में लगाते तो कहीं ना कहीं इनको कैप्टन भी ज़रूर बनाइएगा, काफ़ी फ़ायदे में रह सकते हैं। कुल मिला के एक अच्छी खासी टीम है। ऑफकोर्स फिर से कहूँगा इसे ग्रैंड लीग के लिए ऑफकोर्स यूज़ करना है, स्मॉल लीग के लिए करना है नहीं करना है मैं आप पर छोड़ता हूँ दोस्तों। कुल मिला के एक अच्छी खासी टीम बनी है, इसे भी क्लोज कर लेते हैं, सेव कर लेते हैं। और आखिर में यही कहूँगा दोस्तों कि इन चारों टीमों में अगर आपको लगता है कुछ चेंजेस करने चाहिए तो आप कर सकते हैं, लेकिन ज़्यादा चेंजेस मत कीजिएगा। एक दो चेंजेस करेंगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं, कोई दिक्कत नहीं, लेकिन ज़्यादा चेंजेस करने जाएंगे तो काफ़ी रिस्की साबित हो सकता है। आई होप आपको मेरा पूरा वीडियो और मेरी चारों टीमें भी काफ़ी पसंद आए होंगे। अगर पसंद आए तो इसे लाइक शेयर और कमेंट ज़रूर कर दीजिए। चैनल को भी अगर आपने अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर भी क्लिक करना ना भूलें, ताकि ऐसे वीडियो आप तक पहुँचते रहे और आप अच्छे से अर्निंग करते रहे। तो ठीक है दोस्तों, मैंने फिर से बता देता हूँ, टेलीग्राम की लिंक डिस्क्रिप्शन में दी है, वहाँ पे जाके उसे ज्वाइन ज़रूर कर लीजिए ताकि कुछ भी चेंजेस रहते तो आपको बता सको कि किसे ड्रॉप किया गया और किसको उसकी जगह पे ले सकते हैं। साथ ही साथ कुछ और भी अपडेट रहते तो वो भी आपको मैं बता सकता हूँ। तो ठीक है दोस्तों, आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू, धन्यवाद, गुड बाय।